नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं audio guruji और audio guruji चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं 5 ऐसे हाई एंड bookshelf speakers के बारे में आपको बताने जा रहा हूं जो कि एक बेहतरीन परफॉर्मेंस हमें देते हैं। ये सभी जो उनसे स्पीकर्स हैं ये हाई एंड कैटेगरी में आ जाते हैं। इन्हीं के बारे में आज की वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा। तो बिना टाइम को खराब किए हुए जल्दी से वीडियो को शुरू करेंगे। और यहाँ पर वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर फ्रेंड्स आप इसमें से किसी का भी लेटेस्ट प्राइस जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं इनके लिंक डाल दूंगा जहां से आप इसे परचेज भी कर सकते हैं अगर करना चाहें। तो पहले नंबर पर आता है इलैक का debut 2.0 B6.2। And friends, elac जो है ये एक जर्मन ऑडियो ब्रांड है। तो ये जो लाउड स्पीकर्स हैं ये डेब्यूट सीरीज के सेकंड जनरेशन के स्पीकर्स हैं एंड इन्हें डिजाइन किया है एंड्रू जॉन्स ने, जो कि दुनिया के एक बेहतरीन स्पीकर डिजाइनर में से एक हैं। और फ्रेंड्स, इलैक की डेब्यूट सीरीज जो सी है ये एक अवार्ड विनिंग सीरीज है। तो देखिए, इसमें हमें एक 6.5 इंचेस का मिड बास ड्राइवर मिलता है और एक हमें मिलता है 1 इंचेस का क्लोथ डोम ट्विटर। इसके स्पीकर कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से ये जो सा लाउड स्पीकर है ये आपके एक मीडियम रूम या फिर लार्ज रूम के लिए सफिशिएंट है। आप चाहें तो इसे home theater में फ्रंट पर भी यूज कर सकते हैं, सराउंड पर भी यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आप एक स्टीरियो सेटअप लगा रहे हैं तो आप इसे एज अ स्टीरियो स्पीकर्स की तरह भी यूज कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, क्लैरिटी के साथ साथ प्रॉपर आपको इसमें लो भी मिलेगा, यानी कि बेस भी मिलता है। एंड फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर बात करते हैं इसके फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की तो 45 हर्ट्ज तक ये डाउन जाता है और 35 किलो हर्ट्ज तक अप जाता है। अगर आप एक क्रिस्पी साउंड के शौकीन हैं, आपको हाई जोन है वो ज्यादा पसंद आती है, तो डेफिनेटली ये जो से लाउड स्पीकर हैं ये आपके ही मतलब के हैं। और फ्रेंड्स, ये हमें 6 ओम्स की इंपीडेंस के साथ मिलते हैं। और फ्रेंड्स, सेकंड नंबर पर आते हैं क्यू एकूस्टिक के 3030i। ये एक ब्रिटिश ब्रांड है। एंड फ्रेंड्स, ये जो सा ब्रांड है ये परफॉर्मेंस के साथ साथ में अपने स्पीकर्स की लुक पर भी बहुत ज्यादा ध्यान देता है। अगर आप इनके डिजाइन देखेंगे तो डेफिनेटली आप अपने आप को रोक नहीं पाएंगे इन्हें लेने से। एंड फ्रेंड्स, ये जो मेरी लिस्ट है इसके अंदर ये सबसे स्लिमेस्ट स्पीकर है। इनका जो डिजाइन है काफी ज्यादा स्लिम बनाया गया है कि जिसमें हमें एक 6.5 इंचेस का ड्राइवर मिलता है और एक मिलता है 1 इंचेस का ट्विटर। अगर बात करें यहाँ इनके फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्ड की तो 46 हर्ट्ज से लेकर 30 किलो हर्ट्ज तक का इसमें हमें फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्ड देखने को मिलता है। स्पीकर्स की इंपीडेंस है 4 ओम्स। तो आप इसे लेने से पहले अपने AVR या अपने एम्पलीफायर को जरूर चेक कर ले कि वो 4 ओम्स को सपोर्ट करता है या नहीं करता है। एंड फ्रेंड्स, Q acoustic 3030i में एक unique bass to bass feature डाला गया है जिसकी वजह से इसे परफेक्टली और कंप्लीटली इंक्लोजर सपोर्ट मिलती है और आपको मिलती है एक अच्छी बेहतरीन परफॉर्मेंस। एंड फ्रेंड्स, ये भी जो लाउड स्पीकर्स हैं इन्हें भी कई अवार्ड मिल चुके हैं। What a hi fi and hi fi choice की तरफ से भी इन्हें रिकमेंड किया गया है। और अगर बात करते हैं यहाँ पर इनकी पावर हैंडलिंग की, तो 140 वाट्स तक की ये पावर को हैंडल कर सकता है। एंड फ्रेंड्स, इस लिस्ट के अंदर तीसरे नंबर पर आ जाता है एक ब्रिटिश ऑडियो ब्रांड B&W का 607 S2 anniversary edition. B&W की 600 सीरीज ने अभी अपने 25 इयर्स पूरे किए हैं, जिनकी एनिवर्सरी के अंदर इन स्पीकर्स को लॉन्च किया गया था और इन्हें स्पेशली 25th anniversary के लिए लॉन्च किया गया था। तो इनके अंदर कुछ यूनिक टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है जो कि आपको इनकी हाई एंड डायमंड सीरीज के अंदर देखने को मिलती हैं, जिससे कि एक मीडियम रेंज के अंदर ही आपको हाई एंड स्पीकर्स की परफॉर्मेंस मिल जाती है। B&W 607 S2 anniversary edition एक rear ported 2-way loud speaker है, जिसमें हमें मिलता है एक 5 इंचेस का continuum cone mid bass driver और एक मिलता है हमें 1 इंचेस का aluminium dome tweeter and 100 watts इनकी पावर हैंडलिंग है। और फ्रेंड्स, इन स्पीकर्स को आप 4 ओम्स के एम्पलीफायर पर भी यूज कर सकते हैं और 8 ओम्स के एम्पलीफायर पर भी आप यूज कर सकते हैं। ऐसा इसके एक यूनिक नेटवर्क क्रॉसओवर के कारण पॉसिबल हो सका है। एंड इसमें हमें मिलता है 40 हर्ट्ज से लेकर 33 किलो हर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्ड। और फ्रेंड्स, एक छोटा ड्राइवर साइज होने के बावजूद भी ये आपके स्टीरियो सेटअप के लिए भी बहुत ज्यादा परफेक्ट कंडीशन है। अगर आपको एक हाई एंड परफॉर्मेंस चाहिए तो डेफिनेटली ये स्पीकर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप इसके साइज पे मत जाइएगा, इसकी परफॉर्मेंस अगर आप सुनेंगे तो आप दीवाने हो जाएंगे इसके। और फ्रेंड्स, फोर्थ नंबर पर आ जाता है फोकल का Chora 806 bookshelf speaker और ये एक फ्रेंच ब्रांड है जिसमें हमें एक 6.5 इंचेस का slate fibre cone mid bass driver मिलता है और एक हमें मिलता है 1 इंचेस का TNF aluminium magnesium inverted dome tweeter। और फ्रेंड्स, ये जो स्पीकर है इनकी परफॉर्मेंस उन लोगों को हैरानी में डाल देगी जो कि सिर्फ ये सोचते हैं कि टावर स्पीकर्स में ही हमें बेस मिलेगा, bookshelf में हमें बेस नहीं मिलता है। और फ्रेंड्स, इन स्पीकर्स को on off promo 2020 and product of the year का अवार्ड भी मिल चुका है। साथ ही साथ what a hi fi and hi fi choice द्वारा भी इन्हें रिकमेंड किया गया है। इसमें हमें 58 हर्ट्ज से लेकर 28 किलो हर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स मिलता है। एंड ये स्पीकर्स 8 ओम की इंपिडेंस के साथ आते हैं और हमें देते हैं 89 dB की लाउडनेस। और फ्रेंड्स, इन स्पीकर्स को रन करने के लिए 25 वाट्स मिनिमम हमें चाहिए होती है और 125 वाट्स तक की पावर ये हैंडल कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, इस लिस्ट में सबसे लास्ट bookshelf स्पीकर है B&W का 606 S2 anniversary edition. और फ्रेंड, जो bookshelf मैंने आपको B&W का पहले बताया था उसी के अंदर जितने भी फीचर्स हैं वो सभी फीचर्स हमें इस bookshelf के अंदर भी मिल जाते हैं। बट उसमें हमें 5 इंच का ड्राइवर मिलता था, इसके अंदर हमें मिलता है 6.5 इंच का एक ड्राइवर, मिड बास ड्राइवर, और एक हमें मिलता है 1 इंच का ही ट्विटर। और फ्रेंड, 6.5 इंच का जो ड्राइवर है बास लवर्स के लिए इस bookshelf स्पीकर को एक आइडियल बना देता है। एंड फ्रेंड्स, ये 600 सीरीज का सबसे बड़ा स्पीकर है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर यही था, ये 5 bookshelf मैंने चूज किए थे आपको बताने के लिए। अगर आप में से कोई भी इसे लेना चाहता है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इसका लेटेस्ट प्राइस जानना चाहते हैं तब भी आप उस लिंक के थ्रू इसका प्राइस जान सकते हैं। इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करेंगे। फिर से मिलूंगा मैं आपसे किसी नई वीडियो के अंदर। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, बिल्कुल भी शर्माइएगा मत, और शेयर भी करिएगा वीडियो को। और आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर मैं कुछ ना कुछ वीडियोस डालता रहता हूं, डेमोस की वीडियोस होती हैं या जो प्रोडक्ट अवेलेबल होते हैं उन सभी की वहां पर वीडियोस और फोटोज वगैरह मैं डालता हूं। जो उनसी मेरे पास में नई कोई स्कीम आती है या फिर कोई ऑफर आते हैं वो भी मैं वहां डालता रहता हूं, तो आप वहां पर फॉलो कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करेंगे और मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा अभी। और जाते जाते हमेशा की तरह सिर्फ आपसे एक ही बात कहूँगा कि आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और ऑल को सिलेक्ट कर लीजिए। फिर मिलता हूँ मैं आपसे। जय हिंद दोस्तों।